बीएमाई अगर 18 से आपका BMI कम तो वह प्रॉबलेमाटिक है आपको कोई भी अंडर निरूशमेंट की प्रॉबलम हो सकती है आपके ब्लड बॉड़ी में कम हो सकते हैं जो ब्लड के लेवल होते ही मोगलोबिन के लेवल बॉड़ी में काफी कम हो सकते हैं यह इन सब चीजों को टेस्ट करना बहुत जरूरी है कि आपका BMI कम क्यों है अगर आपके मेडिकल तरह से आप बिल्कुल फिट हो तो बेटर यह है कि आप अपने BMI को नॉर्मल लेवल में करा करके तब ही आगे बढ़ो क्योंकि अगर आप कंसीव हो भी जाते हो तो यह चांसे हैं कि आपको प्रेगनेंसी आपकी वजन और आपकी हाइट के साथ उसके तुला में एक फॉर्मिला लगा के किया जाता है कि डॉक्टर को अच्छे से करना आता है कि वह किस तरह से आपकी BMI निकाल सकते हैं अगर आपका 30 से उपर BMI है मतलब अगर आप अगर आप अबेस के काटेगरी में आ रहे हैं तो फिर यह तो बिल्कुल ही सही नहीं है कि आप इस वक्त कोई प्रोसीजर कराएं आपके लिए बहतर यह है कि आप अप अबीस से ओवर वेट के काटेगरी में आ जाएं फिर ही कुछ कराएं अगर आप नॉमल आ सकते हैं तो उससे अच्छा कुछ भी नहीं है अगर आप जादा बढ़ा है आपका BMI तो आपको सिर्फ फर्टिलिटी नहीं और भी प्रॉब्लम्स होने के रिस्क हैं जैसे आपको डियाबिटीज, हाइपटेंशन, तरह तरह के मेटाबॉलिक डिसॉर्स इन सब होने का रिस्क होता है तो इसलिए हमेशा बेटर होता है कि आप अप BCOD होने के रिस्क होते हैं जिसमें की अंडे या तो बनते नहीं है टाइम पे या फूटे नहीं है ताइम पे इसके अलावा अगर अगर सection हो जाते हो तो आपको मेडिकल डिसॉर्ड बिसॉर्डरे सोझ होने मिसकरीज चांसेश बढ़ जाते हैं तो कुल मिलाके आपको य रहेगी एक healthy body के अंदर ही एक healthy soul healthy mind रह सकता है और वही एक healthy baby को पैदा कर सकता है जिसमें कि बिल्कुल ही complication नहीं हो और हम जरूर चाहेंगे कि आप जल से जल pregnant हो जाएं और एक healthy और स्वस्त बच्चे को जन्म दे जिसमें जिसके दौरान आपको pregnancy के दौरान भी किसी भी तरह कि कोई आपको problem नहीं हो यही हमारी कामना है हम रखें आपका खयाल